Hello everyone and welcome to Places in News. इस हफ्ते की प्लेसेस इन न्यूज़ जहां हम कवर करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट लोकेशन है इन सभी को। तो स्वागत है आपका OnlyIAS पे, और जहां इस हफ्ते में हम जो भी चीज़ें घटित हुई इंपॉर्टेंट जगहों पर उनके बारे में जानेंगे, उनकी बेसिक ज्योग्राफी भी समझेंगे। तो जब आप ये वर्ल्ड मैप देखते हैं, इस हफ्ते जो चीज़ें घटित हुई वो कहाँ कहाँ घटित हुई है। एक ये एरिया आपको दिख रहा है म्यांमार का, इसके बारे में कितनी जानकारी है आपको? तो ये म्यांमार की लोकेशन, इसकी रेलेवेंस, इसमें क्या चीज़ें न्यूज़ में चल रही हैं वो आपको पता लगेंगी। प्लस इसके साथ साथ यहाँ मिडिल ईस्ट का एस्पेक्ट, मिडिल ईस्ट में क्या प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो, और यूरोप में कोसोवो और सर्बिया का मुद्दा क्या है वो समझेंगे। तो इन सब चीज़ों को जानेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहले कुछ questions. Which country surround the Rafah border? Rafah border लगातार न्यूज़ में रह रहा है। हम अक्सर Radcliffe line, Durand line, इनके बारे में तो जानते ही जानते हैं। ड्यूरंड लाइन किन देशों के बीच में है? इंडिया, अफगानिस्तान। रेड क्लिफ किसके किसके बीच में है? इंडिया और पाकिस्तान। उसी तरह राफा बॉर्डर बहुत रेलेवेंट है। मैंने क्वेश्चन पहले भी आपसे एक वीडियो में पूछा है, तो I think आपको पता ही होगा, जॉर्डन, इजिप्ट, टर्की या लेबनान में से कौन सी कंट्रीज को सराउंड करती हैं। नहीं पता तो by the end of this video आपको पता लग ही जाएगा। अगला क्वेश्चन है, where is Rakhine province located? ये प्रोविंस जो है बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के हिसाब से। तो कहाँ लोकेटेड है? म्यांमार, जापान, साउथ कोरिया या रशिया? मुझे बताइए आप। I hope आपको पता होगा, नहीं तो इस वीडियो के एंड तक ऑब्वियसली पता लग जाएगा। आगे बढ़ने से पहले एक अनाउंसमेंट आपके लिए। कई लोग, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत परेशान होते हैं कि हम अपनी शेड्यूल को ठीक कैसे करें। Prelims की तैयारी होती है तो मेंस की तैयारी नहीं होती, मेंस की तैयारी करते हैं तो Prelims पीछे छूट जाता है। ये पता नहीं चलता कौन सा पोर्शन कितना कवर हुआ, शेड्यूल है पर वो फॉलो नहीं हो पाता क्योंकि कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कोई मतलब कोई पूछने वाला नहीं है, कोई बताने वाला नहीं है, चेक होगा या नहीं, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो उन सभी चीज़ों का सॉल्यूशन ये है कि आपकी प्रिपरेशन एक लेवल पे चल रही है, पर आपको एक शेड्यूल चाहिए, एक अकाउंटेबिलिटी चाहिए, इन चीज़ों पे कंट्रोल चाहिए जो आप प्रिपेयर कर रहे हैं। तो उसके लिए आपका IDMP सबसे बेहतरीन एक प्रोग्राम हो सकता है आपके लिए, जहां हम आपको एक शेड्यूल देते हैं जो वेल प्लान्ड है। Prelims Mains की टेस्ट सीरीज होती है, डेली आंसर राइटिंग और डेली एमसीक्यूज आप सॉल्व करते हैं, तो आपको रोज़ का डेली की एक अकाउंटेबिलिटी, एक टारगेट सेट होता है कि हाँ मुझे इतना करना है, मेरा शेड्यूल ये है, मैंने इतना कवर कर लिया। It will give you time to revise, to understand the topic and do it properly. तो ये सब मिलेगा आपको 2024 के Prelims प्लस Mains की टेस्ट सीरीज के लिए। टाइम बहुत कम है, बैच 30 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है, तो ये आप ज्वाइन कर सकते हैं, शेड्यूल भी देख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक अटैच्ड है, आप चाहे तो वहाँ रजिस्टर कर लीजिए और वहाँ से जाकर आप अपना शेड्यूल भी देख सकते हैं कि क्या ये बात कर रहा है, किस तरह कवर कराया जाएगा और कैसे आप डेली प्रैक्टिस करते करते अपने आप को बहुत आगे लेके जा सकते हैं। तो ये बात होगी IDMP प्रोग्राम की, जिसको आपको ज़रूर एक बार देखना चाहिए। It's a good initiative for those who seek a schedule. ठीक है, ये बात हो गई इसकी। अब बढ़ते हैं आगे। सबसे पहला क्वेश्चन, नुसरत रिफ्यूजी कैंप के बारे में गाजा में। कहाँ गाजा है, क्या मुद्दा है, दोबारा एक बार देखते हैं। ये रहा मेडिटेरेनियन सी, यहाँ है गाजा स्ट्रिप। गाजा स्ट्रिप पे कंट्रोल किसका है? हमास का। यहाँ पर है वेस्ट बैंक। वेस्ट बैंक पे किसका कंट्रोल है?
फाता या फिर पीएलओ कहते हैं इसको, पीएलओ का ही एक सक्सेसर है फाता। फाता ग्रुप का यहाँ पर एक तरह से शासन है, पर यहाँ पर सिविलियन गवर्नमेंट है। क्या गवर्नमेंट है? Civilian government. और यहाँ का मिलिट्री कंट्रोल किसके ऊपर है? इसराइल के पास ही है। ये दो हिस्से गाजा और वेस्ट बैंक, ये दोनों मिल के बना कहलाते हैं पैलेस्टीनियन लोग जो यहाँ रहते हैं इन्हें कहते हैं पैलेस्टीनियन पीपल। जो इन दोनों इलाकों में रहते हैं उन्हें पैलेस्टीनियन पीपल कहते हैं, यानी गाजा और वेस्ट बैंक में। क्लियर हो गया ये गाजा प्लस वेस्ट बैंक, यानी ये जब हम पैलेस्टीनियन लोगों की बात करते हैं तो मुख्य रूप से हम इन दो इलाकों में भी जो लोग रह रहे हैं उनको पैलेस्टीनियन कहते हैं। और बाकी ये इसराइल का स्टेट है, इसमें जो लोग रहते हैं मुस्लिम कौन से हैं? वो ज्यूइश हैं। और मुद्दा अभी कहाँ हुआ है? गाजा में हमास का है कंट्रोल और वेस्ट बैंक में सिविलियन गवर्नमेंट है, लेकिन ओवरऑल इसका जो डिफेंस और वो सब है वो असल में कंट्रोल में है इसराइल के ही। तो जो गाजा सिटी है इसका ये नॉर्दर्न हिस्सा जो है यहाँ से पहले अटैक हुआ था इसराइल के ऊपर जो हमास ने किया था। हमास एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अटैक्स यहाँ से किए थे, ठीक। उसके बदले में फिर इसराइल ने यहाँ पे काउंटर अटैक किए। इसराइल के ऊपर लैंड अटैक हुआ, एयर अटैक्स हुए, रॉकेट फायर हुए। तो जहाँ इसराइल का आयरन डोम जो डिफेंस टेक्नोलॉजी है उसने इसको बचाया। आयरन डोम काफ़ी फेमस है, जो हवा में ही जो रॉकेट्स आ रहे होते हैं उनको मार देते हैं। फिर अभी इसराइल ने गाज़ा में एक अटैक भी किया हुआ ऑन ग्राउंड, ताकि जो गाज़ा से हमास जो हॉस्टेज इसराइल से लेके गया था, जिन लोगों को बंदी बना के ले गया था, उनको छुड़ाने के लिए वो वहाँ भी, भी लैंड ऑपरेशन कर रहे हैं। लेकिन गाज़ा की हालत बहुत ख़राब है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है। ये हो गई इसकी बेसिक ज्योग्राफी। यहाँ पर असल में जो इलाका देख रहे हैं ये है सिनाई पेनिनसुला, जो असल में 1967 के बाद कब्जा कर लिया था इसराइल ने, जो बाद में उन्होंने इजिप्ट को वापस दे दिया जब इजिप्ट और इसराइल के संबंध नॉर्मलाइज हुए। तो अगर सिनाई पेनिनसुला की बात हो तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर है। फिर ऊपर देख रहे हैं गोलन हाइट्स, ये असल में सीरिया का है, लेकिन इस इलाके पर कब्जा अभी फिर इसराइल का हुआ पड़ा है। तो गोलन हाइट्स के ऊपर इसराइल का कब्जा है, लेकिन असल में गोलन हाइट्स सीरिया की है। तो यहाँ जो ज्योग्राफी में जो इलाके हैं वहाँ आपको Golan Heights, West Bank, Gaza, Israel, Sinai Peninsula, West Bank, Jerusalem, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए। आई होप आपको अब थोड़ी क्लैरिटी इसके बारे में मिल गई है, और हमने इसको पहले भी कवर किया तो इतना आपको पता होगा। यहाँ पर आपको डेड सी है, डेड सी ऐसा सी है ये वाला जहाँ पर लोग तैर सकते हैं पानी में, अगर आप डूबेंगे नहीं, क्योंकि इतनी ज़्यादा वो वहाँ पर सॉल्ट इतना ज़्यादा है उस वाटर में, इसलिए आदमी डूबता नहीं है। तो ये है वेस्ट बैंक की बेसिक ज्योग्राफी। अब आते हैं कहानी क्या हो रही है। तो हमें पता चला गाजा से अटैक हुआ है। अब गाजा से अटैक तो कर दिया, फिर जब रिटेलिएशन हुआ इसराइल का तो गाजा की हालत बहुत ख़राब है। गाजा सिर्फ तीन सौ पैंसठ स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है जहाँ इतनी पॉपुलेशन रहती है 2.3 मिलियन। तो नॉर्दर्न गाजा में सबसे ज़्यादा हमला हो रहा था। यहाँ पर एक खान यूनिस, ये भी एक रिफ्यूजी कैंप है, कई सारे रिफ्यूजी कैंप्स गाजा में हैं जहाँ पर लोग रहते हैं। जब इसराइल ने इस एरिया पे कब्जा किया था पूरे के पूरे इलाके पे, पहले ये हिस्सा यहाँ का बहुत सारा, ये पूरा हिस्सा जो था पहले पार्ट था।
जो पैलेस्टीनियन इलाके का पार्ट था। फिर यहाँ पे गाज़ा ने कब्जा, इसराइल ने कब्जा कर लिया, तो ये लोग रिफ्यूजी कैंप्स बना के गाज़ा में शिफ्ट हो गए थे। तो गाज़ा इस तरह से दिखता है, जिसकी एक तरफ इसराइल है जो समुद्री रास्ता है सी वे, इस पर कब्जा, फिर यहाँ पर इसराइल की नेवी यहाँ पर कंट्रोल रखती है, इस साइड इजिप्ट है, इधर भी इसराइल है, सब तरफ से इसराइल का कंट्रोल है, यहाँ तक जो इसका एयर स्पेस है वो भी इसराइल कंट्रोल करके रखता है। अब इजिप्ट इस बॉर्डर को बंद रखता है, यहाँ देखिए राफा बॉर्डर, यहाँ राफा क्रॉसिंग कहते हैं इसको, इजिप्ट हमेशा बंद करके रखता है। लेकिन जब रिसेंटली बाइडन जो अमेरिकी प्रेसिडेंट है वो जब इसराइल गए और जब ऋषि सुनक इसराइल गए, तब इस बॉर्डर को खोला गया ताकि जो मेडिकल सप्लाईज है उनको थोड़ी बहुत दी जा सके, ह्यूमैनिटेरियन एड। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, राफा बॉर्डर कहाँ है, खान यूनिस कहाँ पर है, north Gaza, Gaza city, Deir el Balah, ये सारे इंपॉर्टेंट रिफ्यूजी कैंप है, नुसरत रिफ्यूजी कैंप, ये सारे के सारे कहाँ पर हैं, तो गाजा स्ट्रिप में। यहाँ पर कई सारे ऐसे रिफ्यूजी कैंप है, खान यूनिस हो गया, जबालिया हो गया, देरे बला, बुरेजी, ये सारे इंपॉर्टेंट रिफ्यूजी कैंप है जो गाजा स्ट्रिप और इजिप्ट के आसपास रहते हैं। ठीक है, ये आप समझ गए। अब इस लोकेशन में जो मुद्दा है, हमास कहाँ है, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ और बताइए, एक और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन थी जो लेबनान से ऑपरेट करती है, क्या नाम है उसका मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन का? उसका नाम है Hezbollah. Hezbollah operates from Lebanon. तो आप मुझे बताइए कि लेबनान में हिजबुल्ला है, गाजा में हमास है, तो और इसी तरह से यमन में भी एक ग्रुप है। यमन में कौन सा मिलिटेंट ग्रुप है मुझे बताइए जिसको ईरान बैक करता है, नाम पता है आपको यमन में जो है? जरा कमेंट सेक्शन में लिखिए। ठीक है, अगले टॉपिक पे चलते हैं। अब आपको ये पता लग गया भाई कहाँ पर कौन सा बॉर्डर है, गोलन हाइट्स कहाँ पर है, डेड सी कहाँ पर है, इजिप्ट कहाँ पर है, सिनाई पेनिनसुला किसका था, इस साइड जॉर्डन है, यहाँ मेडिटेरेनियन सी है, ये इलाकों का जो बेसिक ज्योग्राफी है पता लग गई होगी। अब अगले टॉपिक पे चलते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कौन कौन सा एरिया जो है वो राफा बॉर्डर के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है, कौन से इसराइल के नॉर्थ में है, कौन से साउथ में है, ऊपर आपको दिख रहा है यहाँ सीरिया है और ये उसके टॉप पर लेबनान है। ठीक है, तो ये सब आप समझ गए। अब आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ जो बात करता है सेक्टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। सेक्टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी असल में इंडिया की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है भूटान की। तो भाई भूटान का मुद्दा क्यों उठ रहा है हमारे साथ? भूटान देखिए, भूटान एक ऐसी कंट्री है जो इंडिया की क्लोजेस्ट नेबर है और डीयरेस्ट फ्रेंड है। भूटान की खास बात यह कि इसके अभी तक चाइना के साथ कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं है। इकलौती कंट्री इस रीजन में है जिसके चाइना के साथ कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं है। अब पहला सवाल होगा क्यों डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं है? क्योंकि उन्हें पता है कि इंडिया को दिक्कतें हैं, इसलिए वहाँ उन्होंने अभी तक चाइना के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं शुरू किए। याद करिए कि अगर नेपाल की हम बात करें जिसको हज़ारों करोड़ रुपए का फ़ायदा होता है चाइना के साथ रिश्ते बनाकर, चाइना उनको लगातार फंडिंग देता है ताकि वो इंडिया के खिलाफ चाइना का इस्तेमाल कर सके। तो भूटान के पास भी तो वो कार्ड है, लेकिन भूटान जानता है कि इंडिया की सेफ्टी सिक्योरिटी और भूटान के ऊपर कल को खुद चाइना कब्जा ना कर ले, इन सबको ध्यान में रखते हुए वो इंडिया के साथ ज़्यादा कंपैटिबल रहता है भूटान के साथ। भूटान ने चाइना के साथ संबंध नहीं बनाए डिप्लोमेटिक, लेकिन भूटान पर लगातार आप देखो तो चाइना अपना एग्रेसिव रवैया दिखाता रहता है, डराता रहता है कि भाई डिप्लोमेटिक रिलेशंस बना लो, हमारे साथ आ जाओ, नहीं तो बड़ी मुश्किल में हो जाओगे। कुछ सालों पहले डोकलाम का विवाद यहाँ हुआ था ट्राई जंक्शन के पास। यहाँ डोकलाम पर चाइना ने यहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन करने स्टार्ट कर दिए थे, मिलिट्री बिल्डअप, एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना शुरू कर दिया था, जो एक ट्राई जंक्शन था। ट्राई जंक्शन मतलब इंडिया, भूटान और नेपाल के बॉर्डर के पास ट्राई जंक्शन, तीनों के बीच का था वो। कहाँ तो डोकलाम में। उसको रोकने के लिए इंडियन आर्मी वहाँ गई थी। अभी रिसेंटली भूटान और चाइना के बीच में बहुत सारी मीटिंग्स हो रही हैं, जहां शायद भूटान को यह कहा गया है कि वो एक लैंड स्वैप कर ले। लैंड स्वैप इस तरह का कि इधर वाला इलाका जो है ना वो चाइना को दे दे और चाइना उसके बदले में उनको यहाँ का ढेर सारा इलाका दे देगी, क्योंकि चाइना चाहता है कि इस रीजन पे जितना कंट्रोल हो उतना उतना बढ़ेगा उनके लिए। ये अभी तक ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है इसलिए हम कह नहीं सकते, लेकिन ये बातें की जा रही है। तो इंडिया की जब सिक्योरिटी और जैसे कहते हैं ना सेफ्टी की हम बात करें तो अपने मेंस में आंसर राइटिंग के हिसाब से आप कंसिडर कर सकते हैं कि land swap agreements being pushed by China into Bhutan showcases the impact neighbours can have on India's safety and security. क्योंकि यहाँ पर है चिकन नेक और ये इंपॉर्टेंट कॉरिडोर है जिससे इंडिया का मेजरली ट्रेड पास होता है। ये तो बात हो गई। और इसके अलावा भूटान की खास बात क्या है कि भूटान ने अभी तक belt and road initiative BRI जो चाइना का है वो ज्वाइन नहीं किया। बीआरआई इनिशिएटिव के तहत चाइना ने दुनिया भर में रोड बनाए हैं, सबको अपने साथ जोड़ने की कोशिश की है, वो भी भूटान ने ज्वाइन नहीं किया हुआ। तो ये लगातार दबाव बनाया जा रहा है और यहाँ तक कि सेक्टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को क्लेम कर लिया चाइना ने कि हमारा है। और जब इसको फंडिंग मिलने वाली थी इंस्टीट्यूशन से globally, world wide fund of nature या फिर यूएन इसको कुछ फंड देने वाला था यूएनईपी प्रोग्राम के तहत, वहाँ पर भी चाइना ने इस पर बोला था कि नहीं ये तो ये विवादित एरिया है, तो असल में हमारा एरिया इनका है ही नहीं। तो लेकिन चाइना की बात नहीं सुनी गई थी। पर ये क्लेम चाइना ने इसके ऊपर कैसे किया? भाई याद देखिए अरुणाचल प्रदेश को अपना मानते हैं, खासतौर पर तवांग का रीजन जो है उसको तो वो पूरा का पूरा अपना ही मानते हैं, इसीलिए उसके तहत उन्होंने इसको भी क्लेम कर दिया था। तो चाइना लगातार भूटान में अपनी जो प्रेजेंस है बढ़ाना चाहता है, कंट्रोल बढ़ाना चाहता है। जो लैंड स्वैप की बात हम करते हैं वो असल में फिराक में है कि ये हिस्सा जो है ना, ये वो ये इस पर क्लेम, ये हिस्सा उनको दे दे तो बदले में ये सारे एरियाज पे क्लेम छोड़ देगा चाइना, ऐसी बातें हैं। तो जो इंपॉर्टेंट एरियाज है चकडॉम, ठीक है, डोकलाम, याकचू, कुलाकारी, ये कहाँ पर है पता होना चाहिए। कुलाकारी कहाँ है पता होना चाहिए, डोकलाम कहाँ है पता होना चाहिए। मेंचुमा वैली अगर मैं आपसे पूछूँ कहाँ पर है, मेंचुमा वैली, मेंचुमा मेंचुमा वैली असल में भूटान और चाइना के बॉर्डर पर है। ये है मेंचुमा वैली और ये है बियोल वैली। तो ये सारी वैली, कुलाखारी, मेंचुमा वैली, ये सब नाम एग्जैक्टली आपको याद नहीं रहेंगे, पर जब आप मैप देखो ना, इसको बार बार देखते रहो तो आपको याद रहेगा। अच्छा, सेक्टेंग के साथ में ऊपर कहीं मेंचुमा था, मेंचुमा के साथ में कुलाकारी था, इस साइड में डोकलाम था। आप इस तरह याद करो, डोकलाम तो याद रह जाएगा, सेक्टेंग भी याद रह जाएगा। तो मेंचुमा और कुलाकारी इस तरह से आप याद कर सकते हो डायरेक्शन में कि अच्छा ये भूटान चाइना के बॉर्डर पर था। इसको समझने के लिए जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स है चाइना भूटान के, वो समझने के लिए। तो जो क्लेम अब वो कर रहे हैं कि भाई यहाँ सैक्टेंग है वो भी हमारा है। ये रहा और क्लियरली आप देख सकते हैं डोकलाम प्लेट्यू, जहाँ वो क्लेम करने की बातें करते हैं। और ये दो इलाके जकारलुंग और पसामलुंग। जकारलुंग पसामलुंग का यार इतना सिंपल तरीका है, जहाँ भी लुंग की बात हो वो भूटान चाइना के बीच की बात है। जकारलुंग और पसुमलुंग, ये सब एरियाज आपको लिखने नहीं है, नोट्स में रटने नहीं है, बस बार बार जब भूटान पढ़ो तो उसका बॉर्डर एक बार देख लो, चीज़ें याद रह जाएंगी। तो आपको जब एग्जाम्पल आएगा एग्जाम में तो आप उसको आसानी से एलिमिनेट कर पाओगे, अपने आंसर्स में ऐड कर पाओगे। तो ये सेक्टेंग की बात हो गई। सेक्टेंग एक जो टेंटेटिव लिस्ट है यूनेस्को की, उसमें आने वाला है, साथ आने वाला है, और ईस्टर्न हिमालय का पार्ट है कॉनिफरस फॉरेस्ट रीजन का। तो ये बेसिक ज्योग्राफी की बातें पता लग गई आपको। अगला आर्टिकल बात करता है कोसोवो और सर्बिया के बारे में। कोसोवो और सर्बिया के बारे में अभी जंग के हालात दोबारा बढ़ गए हैं, इन दो देशों के बीच में युद्ध की स्थिति दोबारा डेवलप हो रही है। तो United Nations, EU, USA, United Nations तो नहीं, ईयू और यूएसए कह रहे हैं इनको कि भाई कुछ बातें बातें करो, झगड़े मत करो और मत फंसो इन चीज़ों में, फ्रांस वगैरह। कहाँ है कोसोवो, कहाँ है सर्बिया? तो देखिए ये है सर्बिया का रीजन और ये है कोसोवो। अब समझने की बात है कि 2008 में ही कोसोवो आज़ाद हुआ है। 2008 से पहले कोसोवो सर्बिया का ही पार्ट था और ये पूरा रीजन जो असल में बाल्कन्स के नाम से कहलाता है। यानी एक टाइम में युगोस्लाविया हुआ करती थी, आपको नाम याद होगा युगोस्लाविया। उसका जब विघटन हुआ तो उससे कई सारी कंट्री बन के निकली। सॉरी स्पेलिंग गलत हो गई। तो युगोस्लाविया से जब उसका विघटन हुआ तो कई देश उनमें से बने थे। उनमें से देखो कोसोवो जो है वो एक लैंड लॉक कंट्री है, सर्बिया भी एक लैंड लॉक कंट्री है। 2008 में इंडिपेंडेंट घोषित की कोसोवो ने अपने आप को सर्बिया से। पहले भी इनकी थोड़ी एथनिसिटी अलग है तो ये अपने आप से सर्बिया से अलग होने की डिमांड करे थे। 2008 में जाके इंडिपेंडेंट हुए हैं। बहुत यहाँ पर हिंसा हुई है पहले भी कई बार। तो एक ज़रा इस ज्योग्राफी को ज़रा ध्यान से देखते हैं कहाँ पर है ये। तो ये आपको दिख रहा है सर्बिया। सर्बिया का शहर जो बेलग्रेड है आपको याद होगा, बेलग्रेड काफ़ी फेमस रहा है। तो ये रहा कोसोवो इसके, तो देखिए साइड में बिल्कुल यहाँ। तो कोसोवो और सर्बिया सारी लैंडलॉक कंट्री है दोनों। देखिए लैंडलॉक कंट्री वो होती है जिसके पास समुद्र का कोई रास्ता नहीं होता। तो हंगरी, सर्बिया, कोसोवो, कोसोवो के ऊपर सर्बिया है, नीचे नॉर्थ मैकेडोनिया है और इस तरफ अल्बानी अल्बेनिया है। तो देखिए यहाँ पर पूरा खेल है एथनिसिटी का। जो कोसोवो को जब आज़ादी मिली तो कोसोवो में मोस्टली जो लोग हैं वो उनकी जो एथनिसिटी है वो है अल्बेनियन, और जो सर्बिया है उसमें मेजरली जो एथनिसिटी है वो है सर्ब, सर्ब एथनिसिटी। तो जो कोसोवो के लोग थे उनकी मोस्टली जो एथनिसिटी थी वो जो अल्बेनियन थी, इसलिए वो अलग इंडिपेंडेंस मांग रहे थे। लेकिन अगर आप गौर से देखो ना कोसोवो में, तो यहाँ एक इलाका है मित्रोविका, मित्रोविका और बांस्का, ये इलाके ऐसे हैं जो नॉर्दर्न कोसोवो का पार्ट है। इन इलाकों में जो लोग हैं उनकी मोस्टली जो एथनिसिटी है वो सर्ब है, वो सर्ब एथनिसिटी के हैं। तो यार देखिए यहाँ पर अल्बेनिया है नीचे, और ये भी जो कोसोवो का रीजन है यहाँ पर एल, जो अल्बेनियन एथनिसिटी के ही लोग रहते हैं। ऊपर के कुछ हिस्सों में कोसोवो में अभी भी जो है मेजॉरिटी वो है सर्ब लोगों की। तो वहाँ सर्बिया लगातार दबाव बनाता रहता है कि भाई झगड़ा कर लो, आ जाओ हमारे साथ। पहले तो कोसोवो पार्ट, पार्ट था सर्बिया का, 2008 में इंडिपेंडेंस डिक्लेयर की इसने। अभी तक कोसोवो को कंप्लीटली सर्बिया मानने से इनकार करता है, लेकिन अब एक रिपब्लिक ऑफ कोसोवो की तरह इसको देखा जाता है, जहाँ बहुत सारी जंगें हुई नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद। उतनी हिस्ट्री में भी नहीं जाएंगे, इंपॉर्टेंट है अभी लोकेशन को समझना, कहाँ पर ये दो देश लोकेटेड हैं। आमतौर पर हमें पता नहीं होता। सिंपल सी बात है, तुर्की देखिए, अपनी ग्रीस देखिए, ग्रीस के ठीक ऊपर नॉर्थ मैकेडोनिया, उसके ऊपर कोसोवो, कोसोवो के ऊपर सर्बिया, इतनी सी बात है। इटली से अभी आप देख सकते हो, इटली के पास है अल्बेनिया, अल्बेनिया के ऊपर कोसोवो, सिंपल रूट है। तो ये सर्बिया और कोसोवो दोनों ही असल में लैंडलॉक कंट्रीज हैं। तो ये सर्बिया का पहले पार्ट था, एक राज्य था, फिर 2008 में इंडिपेंडेंस हुआ, इंडिपेंडेंट हुआ। इसके जो ऊपर वाला हिस्सा है, यहाँ अभी तक जो लोग हैं मेजोरिटी में वो सर्ब एथनिसिटी के हैं। तो अक्सर वहाँ पर सर्बिया कुछ न कुछ पंगे लेकर वहाँ पर विद्रोह की स्थिति खड़ी करने की कोशिश करता है। तो अभी जो मुद्दा हुआ ये हुआ है कि ये जो इलाका है बांस्का, यहाँ पर सर्बियन जो कुछ मिलिट्री वाले हैं, कुछ, कुछ गनमैन हैं, वो घुस गए और उनके साथ कोसोवो का एक छोटा मोटा झगड़ा हो गया, झड़प हो गई, जब दो तीन पुलिस वालों की मौत हो गई। उसके बाद ये मामला बढ़ता हुआ दिख रहा था कि ऑलरेडी मिडल ईस्ट में झगड़े हैं, अब अब सर्बिया कोसोवो में झगड़े स्टार्ट हो जाएंगे तो दिक्कतें बढ़ जाएंगी। मेन मुद्दा ये कि सर्बिया में अभी जो हालत है ना इकोनॉमी की, बहुत ख़राब है। तो वहाँ की सरकार कोई ना कोई बहाना ढूंढ रही है ताकि उनको ना झेलना पड़े जो जनता का हमला है। तो कहा यह जा रहा है कि शायद सर्बिया जानबूझ के कोसोवो में ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है ताकि एक, एक डिफ्लेक्शन हो सके आपसी मुद्दों का। पर इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या था, कहाँ कोसोवो है, कहाँ अल्बेनिया है, कहाँ सर्बिया, ये समझ लो। तो ये है आपका कोसोवो स्टेट, जहाँ पर ये, ये जंग की स्थिति बनती दिख रही थी, लेकिन अभी फिर चीज़ें नॉर्मलाइज हो गई हैं। तो यही यूरो, यूएसए और इन सब ने इनको कहा है कि आप किसी तरह जो टेंशन है उसको कम करिए और डायलॉग के थ्रू चीज़ों को सॉल्व करिए। तो कोसोवो और सर्बिया कहाँ है, ये आपको बेसिक चीज़ें पता लग गई। हालांकि इनकी हिस्ट्री में अगर आप जाएंगे तो कोसोवो पहले से इंडिपेंडेंस की बात कर रहा था और काफ़ी टाइम से एक अलग हिस्ट्री रही है कोसोवो की। आप कमेंट सेक्शन में लिखिए अगर आप जानना चाहते हैं अलग से स्पेसिफिकली कि पूरी कोसोवो और सर्बिया की जो हिस्ट्री है वो मैं आपको समझाऊं, तो वो भी एक वीडियो हम बना सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ये लोकेशन बेलग्रेड, इसकी राजधानी सर्बिया की, आपको पता होनी चाहिए। सर्बिया बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेट रहा है। सर्बिया के एक फेमस एथलीट का नाम बताइए जिसको आप जानते हो, टेनिस के ऑल टाइम ग्रेट, क्या नाम है उनका? नोवाक जोकोविच, he is from Serbia, Serbian है वो, तो वो यहाँ से आते हैं। और ये वो इलाका है प्रिस्टीना जो सर्बिया के और कोसोवो के आसपास का इलाका है, तो ये आप समझे यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो कहाँ पर है? साउथ सेंट्रल यूरोप में, बाल्कन्स के पास है, ये आप समझ गए। सर्बिया और कोसोवो पूरी की पूरी कहानी हमने डिस्कस कर ली छो, छोटे रूप से। अगर आप चाहते हैं और डिटेल में तो आप ज़रूर लिखिए कमेंट सेक्शन में, इसके बारे में भी डिटेल में डिस्कशन करूंगा। अगला आर्टिकल आता है म्यांमार के बारे में। तो म्यांमार की जो जनता है, जनता मतलब हिंदी वाली जनता नहीं, हिंदी में जनता तो आप और मैं सब जनता हुए, ये जनता मतलब होता है जो वहाँ की आर्मी है जो रूल करती है, उसे कहते हैं जनता। कुछ दिनों पहले ना, कुछ सालों पहले वहाँ आंग सान सूकी की गवर्नमेंट थी। आंग सान सूकी असल में नोबेल प्राइज विनर है, नोबेल पीस प्राइज। उन्होंने बहुत सालों जेल में रहने के बाद बाद में गवर्नमेंट बनाई, आर्मी मानी कि चलो आपको भी इलेक्शन में हिस्सा लेने देंगे, पर बाद में उनको खुद उनकी सरकार को हटा के आर्मी की जनता जनता गवर्नमेंट दोबारा आ गई। ये जनता हिंदी वाली जनता नहीं, आर्मी का शासन आ गया। उन्होंने अब कुछ हिस्सों में एयर स्ट्राइक्स की हैं, उनके खिलाफ बहुत से जो अलग अलग ग्रुप्स थे वो कुछ उनका विरोध कर रहे थे, उनके खिलाफ एयर स्ट्राइक्स हुई हैं जिसमें इन्होंने फिर हमला किया। अब कहाँ हुई एयर स्ट्राइक, क्या है म्यांमार, ज़रा देखते हैं। देखिए म्यांमार की खास बात यह है कि म्यांमार एक इंपॉर्टेंट बॉर्डरिंग स्टेट है इंडिया का। इसके साथ इंडिया के पहले बहुत खराब संबंध थे। भारत में जब तक म्यांमार में मिलिट्री जनता थी तब तक भारत ने म्यांमार के साथ ज़्यादा संबंध डेवलप नहीं किए। आंग सान सू की भारत से पढ़ी हुई है, तो भारत ने कहा भाई इस देश में डेमोक्रेसी नहीं है, यहाँ पे आर्मी का शासन है, हम इनके साथ ज़्यादा संबंध डेवलप नहीं करेंगे। नुकसान ये हुआ कि म्यांमार पूरी तरह से चाइना के साथ चला गया, बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड बन गया चाइना का, और बाकी म्यांमार के ज़्यादा ट्रेड रिलेशन दुनिया में नॉर्मली है भी नहीं। तो ये कहानी है म्यांमार की। अब मुद्दा देखिए, बाद में इंडिया को रियलाइज़ हुआ कि भाई ऐसे प्रिंसिपल के हिसाब से रहेंगे तो हमें लॉस हो जाएगा, क्योंकि भारत को यहाँ से अपने एक तो पहले जो साउथ ईस्ट एशिया के देश हैं, मलेशिया, वियतनाम, कंबोडिया, थाईलैंड, जो आसियान कंट्रीज़ हैं, यानी वो दस कंट्रीज़ जो इस रीजन में हैं, जो आसियान का पार्ट है, इनके साथ अपने ट्रेड रिलेशंस ग्रो करने थे। और ये भी देखना था म्यांमार के साथ जो रिसोर्सेज हैं, नेचुरल गैस है, वो हम खरीद पाएँ, बेहतर इकोनॉमी डेवलप कर पाएँ। तो इंडिया ने कहा भाई इससे मतलब नहीं है आपकी कौन सी सरकार आएगी या नहीं आएगी, हमें दोस्ती करनी है म्यांमार से। और म्यांमार क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के पास है, तो नॉर्थ ईस्ट में जो इंसर्जेंसी थी, जो वहाँ के लोग हमले करके मिलिटेंट भाग के छुप जाते थे म्यांमार में, उसको रोकने के लिए भी बहुत ज़रूरी था इनके बीच में संबंध डेवलप करना अच्छे अच्छे। तो इन्होंने फिर कहा कि नहीं, म्यांमार के साथ अच्छे दोस्ती करेंगे, और नतीजा ये हुआ ऑपरेशन सनराइज के तहत कई सारे जो ऐसे मिलिटेंट बॉर्डर में छुपे रहते थे उनको भगाया गया, हटाया गया, और भारत का नॉर्थ ईस्ट थोड़ा सा स्टेबल हुआ पहले के मुकाबले। लेकिन म्यांमार में फिर आर्मी की जनता आ गई है, लेकिन भारत ने अभी संबंध वैसे ही रखे हुए, उसको ख़त्म नहीं किया। तो म्यांमार भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो सेफ्टी के हिसाब से, बॉर्डर का स्टेट है, नॉर्थ ईस्ट के जो मिलिटेंट है वो भाग के छुप जाते हैं, वहाँ पहले छुप जाते थे, तो नॉर्थ ईस्ट की स्टेबिलिटी के लिए, इंडिया की बॉर्डर सिक्योरिटी के लिए, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हिसाब से, और प्लस यहाँ पर एक गोल्डन ट्रायंगल है, यानी अफीम की बहुत खेती होती है, ओपीएम की। तो म्यांमार, थाईलैंड और लाओस, ये रीजन जो है, इस यहाँ बहुत सारा अफीम उपजा उपजाया जाता है। तो इसको रोकने के लिए भी म्यांमार के साथ अच्छे संबंध होंगे तो भारत उनकी मिलिट्री के साथ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के साथ कोलेबरेट करके इसको रोक सकेगा। Plus it is a gateway to north east, खुद gateway to north east of India, क्योंकि म्यांमार आसियान का पार्ट है, साउथ ईस्ट एशिया का पार्ट है, इससे भारत साउथ ईस्ट एशिया के साथ ट्रेड भी बढ़ा सकता है, इसलिए बहुत रेलेवेंट है ये। और बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज हैं जो म्यांमार में हैं जो इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो ये किससे किससे बॉर्डर शेयर करता है, थाईलैंड, लाओस, चाइना, बांग्लादेश और इंडिया से। अब देखो इंडिया चाहता है कि एक डेवलप करे रूट, तो इंडिया ने इंडिया, म्यांमार, थाईलैंड का एक ट्राइलेटरल हाईवे डेवलप किया है। ये आपको दिख रहा है हाईवे जो इंडिया से लेके थाईलैंड तक जाता है, इसको बैंकॉक तक ले जाया जाएगा। अभी बहुत सारा काम हो चुका है, थोड़ा सा ही बचा है। तो ये ऐसा रूट है जिससे आप लैंड के थ्रू ही जा सकते हो इंडिया से लेके थाईलैंड तक, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो म्यांमार के साथ ये एक लैंड रूट बना जो थाईलैंड तक जोड़ेगा इंडिया को। इसको आगे जो हम इस रूट के हिसाब से वियतनाम तक भी ले जा सकते हैं, कंबोडिया तक भी ले जा सकते हैं। ये इंडिया का लॉन्ग टर्म विजन है। तो म्यांमार बहुत इंपॉर्टेंट है कनेक्टिविटी के हिसाब से भी, और इसलिए इंडिया एक प्रोजेक्ट पे पहले ही काम कर रहा है। इसके अलावा और भी इलाके हैं, जैसे आपको अगर नॉर्थ ईस्ट में जाना है ना इंडिया में, अगर आपको मान लो यहाँ जाना है मिजोरम के आसपास कहीं, तो बहुत लंबा रूट फॉलो करना पड़ता है। तो उसके लिए इंडिया ने एक नया रूट बनाया था, Kaladan multi modal transit transport project, कि कलकत्ता से अगर आपको शिप लेके आइजवाल मिजोरम तक जाना है, सिंपल यहाँ से आप आओगे पोर्ट से शिप के थ्रू यहाँ तक पहुँचोगे। यहाँ पे सितवे पोर्ट इंडिया डेवलप कर रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है। कहाँ है सितवे पोर्ट? तो म्यांमार में। यहाँ पे कालादान नदी बहती है, तो उस नदी के थ्रू वो रूट जाएगा, नदी में शिप्स जाएंगे, फिर यहाँ पे रेलवेज और हाईवेज बनाए जाएंगे जो इस पलेटवा से सीधा इसको ऐजवाल तक जोड़ेंगे मिजोरम तक। तो ये बहुत ज़्यादा छोटा रूट है, बहुत टाइम बचाता है, जो एक हफ्ते का काम तीन से चार दिन में आप कर सकते हो। ये कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट, इसको मल्टी मॉडल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये पहले आपको आप पहले समुद्र से गए, फिर आप कालादान रिवर के एरिया से गए, और फिर आप रोडवेज या रेलवेज लेके ऊपर मिजोरम तक जाओगे। तो ये एक बहुत सही और अच्छा रूट है शॉर्ट में इलाके तक पहुंचने के लिए। यहाँ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, सितवे पोर्ट कहाँ सिचुएटेड है तो म्यांमार में, कालादान रिवर कहाँ बहती है म्यांमार में, पलेटवा कहाँ है तो म्यांमार में। अब ये जो इलाका है जहाँ सितवे पोर्ट इंडिया डेवलप कर रहा है, इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कालादान प्रोजेक्ट के लिए भी, और यहाँ से इंडिया और चाहता है कि इस रीजन में और ट्रेड बांग्लादेश के साथ भी बढ़ाया जाए और रूट डेवलप किए जाए, सी एक्सप्लोरेशन जो है बे ऑफ बंगाल में किया जाए, तो वहाँ एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट का फेज है। लेकिन मुद्दा ये है कि ये जो इलाका है सितवे पोर्ट का, यहाँ पर एक दिक्कत है। ये जो सितवे पोर्ट का इलाका है ये पड़ता है आपको इस इलाके में जिसे कहते हैं राखिन प्रोविंस, और राखिन प्रोविंस के साथ समस्या ये है कि यहीं पर है आपके रोहिंग्यास का विवाद। तो यहाँ रोहिंग्यास बहुत मात्रा में रहते हैं, और ये येलो में दिख रहा है ये राखिन प्रोविंस है, यहाँ पर आपको रोहिंग्या और राखिन्स यहीं पर रहते हैं। और यहाँ एक बहुत बड़ा विवाद उठा पड़ा है जहाँ जो अराकन आर्मी है, अराकन आर्मी एक ऐसा ग्रुप है जो रोहिंग्यास की तरफ से लड़ता है और उसने बहुत तबाही मचाई हुई है यहाँ पर। तो यहाँ की मिलिट्री के साथ उनका झगड़ा चलता रहता है, इसलिए इंडिया चाहता है कि अराकन आर्मी थोड़ी शांत हो जाए, ये अपने एरिया पे कंट्रोल कर ले ताकि इंडिया बेहतर ट्रेड इनके साथ कर पाए। तो अराकन आर्मी का कहाँ पर है, कौन से प्रोविंस में है? राखाइन प्रोविंस में। इसके अलावा शान प्रोविंस है यहाँ और कई सारे इलाके हैं, लेकिन राखाइन प्रोविंस इंडिया के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहीं पर इंडिया का जो सितवे पोर्ट है वो भी वहाँ बनने वाला है और वहीं से ये विवाद रोहिंग्या का बनता है, जहाँ इतने सारे आपके जो रिफ्यूजीज़ हैं वो छाए वहाँ निकलते हैं और दुनिया भर में जाते हैं, जिससे बहुत दिक्कतें डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली भी म्यांमार को हो रही है। तो ये ध्यान रखिए, म्यांमार में ही वो राखाइन प्रोविंस है। मेजर एथनिक ग्रुप अगर मैं पूछूं ना सबसे बड़ा कौन सा है म्यांमार का, तो है बामार। अराउंड सिक्सटी टू एट्टी परसेंट बामार है। आपको देख रहे हैं पूरे देश में बामार बहुत ज़्यादा मात्रा में। फिर शान, करेन, राखाइन, ये रीजन्स हैं एथनिक जो एथनिसिटी का एरियाज है। याद रखिए इनकी राजधानी अभी कहाँ है, तो नेपीडॉ, ये राजधानी है। पहले म्यांमार की राजधानी क्या हुआ करती थी?
को, कुछ पता है आपको? अभी तो ये है, पहले क्या होती थी बर्मा, बर्मा कहते थे पहले इसको। तो ये मुद्दा है म्यांमार का जो हमने समझा। अगला आर्टिकल लेके चलते हैं आपको कहीं रन ऑफ कच्छ में। यहाँ कितनी खूबसूरत जगह है, यहाँ एक गांव है ढोरडो। ढोरडो गुजरात का एक गांव है, ये रहा ढोरडो, यानी यहाँ पर आपका ढोरडो गांव है। और इसको अवार्ड मिला है यूएन का, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, one of the best village का अवार्ड। यहाँ पर रन ऑफ कच्छ का फेस्टिवल होता है साल में और इसको अवार्ड दिया गया है क्योंकि एक कल्चरल जो वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है उसने दिया है, ये जो कल्चरल एस्पेक्ट है उसके लिए बेस्ट टूरिज्म विलेजेस में से एक अवार्ड को दिया गया। तो कहाँ पर है? ढोरडो गुजरात में। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी कहा कि बहुत बड़ी खुशी की बात है और इसको और डेवलप करने की ज़रूरत है, इसको और ज़रा बेहतर बनाने की ज़रूरत है। और ये ढोरडो गुजरात में ये चीज़ की गई। कहाँ पर है? तो यहाँ रण उत्सव होता है फेमस रन ऑफ कच्छ का, वहाँ पर इसको ढोरडो का जो विलेज है उसको बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया यूएन वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और इसके अलावा एक जो चीज़ और न्यूज़ में, ढोरडो भी हम पहले कवर कर चुके हैं, ज़रा डिटेल में नहीं जाऊंगा मैं इसके बारे में। इसके बाद बात करते हैं एक साउथ चाइना सी की। साउथ चाइना सी में दोबारा एक विवाद उभरा है फिलीपींस और चाइना के बीच में। देखिए यहाँ है फिलीपींस, ये है चाइना, और चाइना की नाइन डैश लाइन है कि नाइन डैश लाइन के हिसाब से वो पूरा साउथ चाइना सी क्लेम कर लेता है कि पूरा साउथ चाइना सी ही हमारा है, जबकि किसी भी देश की सीमा से 200 नॉटिकल माइल्स तक ही, 200 नॉटिकल माइल्स तक ही उनका एक सी एरिया होता है, बाकी का इलाका इंटरनेशनल वाटर्स में आता है। तो चाइना असल में कहता है दो सौ, 200 नॉटिकल माइल्स छोड़ो, ये लाइन जहाँ जहाँ तक जाती है वो हमारा इलाका है पूरा, क्योंकि हमारा हिस्टोरिकल कंट्रोल इस जगह पे था। अभी वर्तमान में जैसे फिलीपींस हो गया, इंडोनेशिया हो गया, इन सब के साथ इनका झगड़ा है, तो इस चक्कर में विवाद की स्थिति इन सब के साथ रहती है। तो अभी फिर फिलीपींस और एक चाइना में विवाद थोड़ा सा उभरा है, देखेंगे डिटेल में अगले हफ्ते की अगर ये विवाद बढ़ता है या नहीं। लेकिन नॉर्मली जो आइलैंड्स है कौन कौन से वहाँ पर ये देखते हैं, पार्सल आइलैंड, स्पार्टली आइलैंड और कई सारे रीफ्स हैं, Hughes reef, Cotton reef, Johnson reef, ये दो तीन आइलैंड तो पता होने चाहिए। पार्सल और स्पार्टली यही मेन मुद्दा रहता है इस इलाके में। नाइन डैश लाइन कहाँ पर है और स्पार्टली आइलैंड कहाँ पर है। और ये जो इलाके आपको दिख रहे हैं रीफ वाले, इनके साथ कहानी है कि चाइना नकली रीफ बना रहा है, जाके वहाँ पे रीफ खड़ा कर देता है, फिर कहता है ये आइलैंड हमारा है तो इसके आसपास का जो नॉटिकल माइल्स का इलाका है वो भी हमारा है। इस तरह वो पूरे के पूरे समुद्री इलाके पर ही क्लेम करना चाह रहा है। ये चाइना के साथ समस्या रही है। तो नाइन डैश लाइन कहाँ पर है? साउथ चाइना सी में। कौन आइलैंड पे मेन विवाद था? स्पार्टली और पार्सल पे। अभी चाइना क्या कर रहा है? आर्टिफिशियल रीफ्स बना रहा है जिसके थ्रू वो क्लेम कर सके पूरे सी के एरिया पर। तो ये है सारा मुद्दा जो हमने देखा इस वीडियो में। अब मैं अगर आपको ऊपर आगे लेके आऊँ तो आपको पता लग गया सर्बिया कोसोवो कहाँ पर है, साउथ चाइना सी का विवाद कहाँ पर है, कहाँ पर म्यांमार है, क्यों इसकी रेलेवेंस है, और एमसीक्यूज के एमसीक्यूज के आंसर भी आपको पता लग गए। तो ये था आज का डिस्कशन। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप और पीडीएफ जो इससे रिलेटेड कंटेंट है वो सब अगर देना लेना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे PW OnlyIAS official channel पे जा सकते हैं, जहाँ आपको सारी पीपीटीज पीडीएफ मिल जाएंगी। प्लस जो आईडीएमपी प्रोग्राम को आप ज्वाइन करना चाहें तो कमेंट सेक्शन में पिन होगा, कमेंट या डिस्क्रिप्शन में भी होगा, जहां से आप रजिस्टर करके देख सकते हैं शेड्यूल और फॉलो कर सकते हैं इस प्रोग्राम को। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching OnlyIAS and have a nice day.